हेलो एवरीवन, नमस्ते। आज की वीडियो में आपको ऑल इंडिया आयुष काउंसलिंग यानी कि AACCC 2024 counselling के बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ। उसका REGISTRATION, CHOICE FILLING कैसे करना है, कितना फ़ी लग रहा है, REGISTRATION fee, security money, category wise बताऊंगा। डॉक्यूमेंट कौन-कौन से लगेंगे, क्योंकि जिसको First Round में अलॉटमेंट आएगी उसको कॉलेज में ले जा करके वो डॉक्यूमेंट देना ही पड़ेगा, तभी एडमिशन हो पाएगा। Then security money किन का फॉरफिट हो जाएगा यानी रिफंड नहीं होगा अगर वो आप मिस्टेक कर रहे हो, तो उसके बारे में बताऊंगा। और इस वीडियो के लास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि राउंड वन में कौन से NEW RULES आए हैं जिसको अगर आप फॉलो नहीं करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकता है। हो सकता है कि आप नेक्स्ट राउंड से AACCC के राउंड से ही बाहर हो जाएं, और नहीं तो इस, इस साल के जो भी स्टेट काउंसलिंग होगा उसमें भी आप पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे। इन सब चीज़ों के बारे में आपको इस वीडियो में एक एक करके बताऊंगा। मैं Anurag Kushwaha, B M S internee, NIA jaipur, Rajasthan. सबसे पहले पॉइंट कि REGISTRATION और CHOICE FILLING कैसे करना है। देखिए, सबसे ज़्यादा ध्यान REGISTRATION में करना है। जो आपने जो आपने नीट के REGISTRATION के टाइम पे दिया था डिटेल, वही सेम टू सेम डिटेल इसमें फिल करना है, कुछ भी चेंज नहीं करना। और CHOICE FILLING के लिए मैं ऑर्डर वाइज नया एक वीडियो अपलोड करने वाला हूँ इस वीडियो के बाद ही कि CHOICE FILLING आपको कैसे करना है। तो उस CHOICE FILLING का तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, लेकिन REGISTRATION आप खुद के लैपटॉप या कहीं पे भी साइबर कैफ़े में जाएं तो अपना पूरा इन्फॉर्मेशन जो नीट के टाइम पे दिए थे वो इन्फॉर्मेशन ही फिल करना, कुछ भी चेंज नहीं करना। यहाँ तक मोबाइल नंबर और मेल आईडी भी चेंज नहीं करना इस बार के काउंसलिंग में, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट इसके बाद आता है कि फ़ी यानी कि REGISTRATION FEE और सिक्योरिटी मनी कितना लग रहा है। देखो, सिक्योरिटी मनी अगर आप government colleges, government aided college, central university, इन तीन का काउंसलिंग आप एक साथ करा सकते हो, सेम पैसे में लगेगा, ठीक है। तो उसमें देखो, जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए REGISTRATION FEE thousand rupees है और एससी एसटी के लिए फाइव हंड्रेड लग रहा है, जो कि ये REGISTRATION FEE नॉन रिफंडेबल होता है, ओनली सिक्योरिटी मनी जो है वो रिफंड होता है। तो सभी कैटेगरी के लिए ट्वेंटी थाउजेंड सिक्योरिटी मनी है, चाहे आप गवर्नमेंट एडेड के काउंसलिंग करवाएं, गवर्नमेंट कॉलेज का करवाएं या सेंट्रल यूनिवर्सिटी का, किसी भी कैटेगरी के हों, सबके लिए सिमिलर इस बार सिक्योरिटी मनी बढ़ गया है, डबल हो गया। पहले दस हज़ार लगता था, अब बीस हज़ार लगेगा। यूआर कैटेगरी यानी जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी के लिए टोटल अमाउंट twenty one thousand paid करना है इस काउंसलिंग में। एससी एसटी कैंडिडेट के लिए ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड अगर आप only government aided, government college और सेंट्रल यूनिवर्सिटी का काउंसलिंग करवाते हैं तो। सेंट्रल यूनिवर्सिटी, नेशनल इंस्टीट्यूट का काउंसलिंग करवाते हैं, क्योंकि ये सभी गवर्नमेंट के ही अंडर में आते हैं, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट के चाहे स्टेट गवर्नमेंट के। अगर कोई कैंडिडेट डीम्ड यूनिवर्सिटी के काउंसलिंग करवाता है तो सभी कैटेगरी, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो, आपको फाइव थाउजेंड REGISTRATION FEE और फिफ्टी थाउजेंड सिक्योरिटी मनी देना ही पड़ेगा।
ये रहा फ़ी की बात। और एक बात का ध्यान रखना, जब आप REGISTRATION करना उस टाइम पे आपको बैंक डिटेल फिल करना है या क्रेडिट कार्ड से कार्ड से पेमेंट करेंगे तो कार्ड में भी रिफंड आ सकता है। तो आप जब भी अगर किसी और से काउंसलिंग करवा रहे हैं या साइबर कैफ़े में काउंसलिंग करवा रहे हैं तो सिक्योरिटी मनी अपने अकाउंट से ही पे करना, चाहे अपने कार्ड से ही पे करना, क्योंकि रिफंड होगा तो फिर साइबर कैफ़े से आपको वापस नहीं मिलता है। बहुत सारे बच्चों को मैंने देखा है जिनका वापस नहीं आता, वो नहीं देते हैं, कहते हैं कि प्रूफ लाओ, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना अगर आप किसी और से REGISTRATION करवाते हो तो। अब वीडियो के नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेगा अगर आप कॉलेज में रिपोर्ट करने जाते हैं या एडमिशन लेने जाते हैं, क्योंकि ये अगर डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है तो आप कॉलेज में एडमिशन नहीं ले पाएंगे, कैंसिल हो जाएगा अगर आपको अलॉटमेंट हुआ है तब भी। तो इस बात का ध्यान रखना, अभी काउंसलिंग स्टार्ट हो रहा है उससे पहले आप ये सभी डॉक्यूमेंट को आप बनवा के रख लेना, अरेंज करके रख लेना, ओरिजिनल फॉर्म में चाहिए। सबसे पहला डॉक्यूमेंट है वो है प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर, यानी कि डबल ए ट्रिपल सी के पोर्टल से आप डाउनलोड करेंगे एक अलॉटमेंट लेटर, जब अलॉटमेंट आएगी तो फिर तो वो एक फर्स्ट डॉक्यूमेंट है। नेक्स्ट है एडमिट कार्ड नीट यूजी, यानी कि आपने जब एग्ज़ाम दिया था उसका एडमिट कार्ड नीट का, देन नीट यूजी का रिवाइज्ड स्कोर कार्ड, यानी अगर आप जो भी रिवाइज्ड अभी आया था तो वही आपका मान्य होगा, पहले का आपका जो स्कोर कार्ड है वो मान्य नहीं होगा, तो रिवाइज्ड वाला ही डाउनलोड कर लेना। थर्ड नंबर डॉक्यूमेंट है डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट। अगर आपके टेंथ स्टैंडर्ड के मार्कशीट में आपका डेट ऑफ बर्थ मेंशन्ड है तो आपको कोई दूसरा डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी डेट ऑफ बर्थ के लिए, लेकिन अगर नहीं है तो आपको पैन कार्ड, आधार कार्ड या डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट आप दे सकते हैं। नेक्स्ट डॉक्यूमेंट है क्लास टेंथ का pass certificate and marksheet, class twelfth का पासिंग सर्टिफिकेट और मार्कशीट। इसके अलावा आपको एट पासपोर्ट साइज फ़ोटोज़ जो कि आपने काउंसलिंग के टाइम पे या नीट के REGISTRATION के टाइम पे जो फोटोग्राफ अपलोड किया है वही फोटोग्राफ का आठ कॉपी लेके जाना है। प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी कार्ड के फॉर्म में आपको ले जाना है, Aadhaar card, PAN card, driving licence, voter ID card या पासपोर्ट, ये चलेगा प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में, और यही आपका डेट ऑफ बर्थ का भी काम आ जाएगा। मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट जो कि रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर से ही ये इशू हुआ होगा तभी मान्य होगा। जो भी सर्टिफिकेट बनाना है जिसका फॉर्मेट फिक्स किया गया है, जैसे कि अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो उनके कैटेगरी सर्टिफिकेट का फॉर्मेट फिक्स्ड है, ओ बी सी से बिलोंग करते हैं तो उनकी कैटेगरी का फॉर्मेट फिक्स है, ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं तो उसका कैटेगरी का फॉर्मेट है वो फिक्स है। तो आपको A W S certificate, O B C certificate या S C C certificate, fitness certificate, इन सब का फॉर्मेट मैं टेलीग्राम चैनल पे और यूट्यूब के कम्युनिटी टैब में डाल दूंगा, आप उसी फॉर्मेट में बनवा लेना क्योंकि उसी फॉर्मेट में ही एक्सेप्टेड होगा। अगर आप दूसरे सब फॉर्मेट में लेके जाते हैं तो कॉलेज रिजेक्ट कर देगा। और एडमिशन लेना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अलॉटमेंट ही बहुत मुश्किल से हो रही है, तो अलॉटमेंट होने के बाद कोई सर्टिफिकेट की वजह से या कोई भी आप REGISTRATION के टाइम पे कोई ऐसा मिस्टेक डेटा फिल करते हो जिसके वजह से भी आपका अलॉटमेंट कैंसिल हो जाएगा, तो ये सब मिस्टेक बिल्कुल भी मत करना। ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट ट्वेल्थ पास करने के बाद ही आपने दिया है नीट का एग्ज़ाम, तो ट्वेल्थ का ही टीसी लगेगा ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट। अगर आप उससे हायर अगर ग्रेजुएशन किए हैं तो ग्रेजुएशन का भी चलेगा। नेक्स्ट सर्टिफिकेट है कि अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं यानी कि फिजिकली डिसेबल्ड कैंडिडेट हैं तो उनके लिए डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट, इसका भी फॉर्मेट में डालूंगा, उसके ही तरह आपको बनाना है। और जो सर्टिफिकेट एस सी एस टी का है, चाहे O B C N C L का है या ई डब्ल्यू सर्टिफिकेट, ये एक अप्रैल 2024 यानी वन अप्रैल 2024 के बाद का बना हुआ या उस एक अप्रैल का बना हुआ होना चाहिए, इससे पहले का बना हुआ एक्सेप्टेड नहीं होगा। ये सभी सर्टिफिकेट रिपोर्टिंग के टाइम पे लगेंगे जब भी आप कॉलेज में रिपोर्ट करने जा रहे हैं। First Round हो, सेकेंड राउंड हो, मॉपअप राउंड हो या स्ट्रे वैकेंसी राउंड हो, जिस भी राउंड में आपको कॉलेज अलॉट होता है ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे ही, ठीक है। तो आप इन सभी डॉक्यूमेंट को बनवा के रखो, जिसका First Round में आ जाता है वेल एंड गुड है, आप उसी टाइम पे इस डॉक्यूमेंट को लेकर के जाएं कॉलेज में, आराम से आपका एडमिशन हो जाएगा। अब इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में पहुंचते हैं कि कौन से मिस्टेक है, कौन ऐसे कैंडिडेट हैं, अगर वो मिस्टेक होती है उनसे उनका सिक्योरिटी मनी यानी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ उनका वापस नहीं आएगा, फॉरफिट हो जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा लॉस है, इस चीज़ का ध्यान रखना है, ध्यान से सुन लेना, बार बार सुनना इस वीडियो में। इन सभी चीज़ों को समझने के बाद ही आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना, ठीक है। अभी First Round का रूल्स जो नए चेंज हुए हैं वो अभी और आगे इस पॉइंट के बाद मैं बता रहा हूँ, बताऊँगा, उसको भी आपको ध्यान में रखते हुए भी काउंसलिंग करवाना है या करना है। देखिए सबसे पहला पॉइंट है कि ओनली First Round में ही फ्री एग्जिट है, यानी कि अलॉटमेंट हो जाता है उसके बाद भी एडमिशन नहीं लेते हैं, आपका सिक्योरिटी मनी सेफ है, रिफंड भी होगा। अगर आप उस First Round के बाद से नेक्स्ट किसी भी राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं तब भी आपका सिक्योरिटी मनी वापस आ जाएगा। लेकिन round second, mop up round, stray vacancy round में अलॉटमेंट आ गया तो आपका एडमिशन लेना पड़ेगा, अगर नहीं लेते हो तो आपका सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी। वो कैंडिडेट जिन्हों जिनका अपग्रेडेशन हुआ है, राउंड वन से राउंड टू में हो गया या राउंड टू से राउंड थ्री में हो गया, तो भी अपग्रेडेशन हो जाने के बाद भी वो कैंडिडेट अगर एडमिशन नहीं लेते हैं तो उनका भी फॉरफिट हो जाएगा सिक्योरिटी मनी।
उनका भी रिफंड नहीं आएगा। अगर किसी कैंडिडेट ने राउंड वन में एडमिशन ले लिया और राउंड टू में अपग्रेड नहीं हो रहा है और उसके बाद वो रिज़ाइन करता है राउंड टू के रिजल्ट के बाद, तो उसका सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगा। किसी भी रीजन से किसी कैंडिडेट का, जैसे कि मैंने बताया कि REGISTRATION के टाइम पे अगर करेक्ट डेटा फिल नहीं करते हो, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप कॉलेज में जाओगे और वहाँ पे कुछ मिसमैच होता है तो आपका जो अलॉटमेंट है वो कैंसिल कर दिया जाएगा, तब भी आपका सिक्योरिटी मनी फॉरफिट होगी, चाहे वो राउंड वन हो, राउंड टू हो, कोई भी हो। अगर आपका अलॉटमेंट कैंसिल हो रहा है तो आपका सब कुछ खत्म हो जाएगा, सिक्योरिटी मनी भी, REGISTRATION FEE भी। सिंपली आपको ये बात ध्यान रखना है कि अलॉटमेंट के बाद एडमिशन ले लोगे तो रिफंड सबका होगा। अगर अलॉटमेंट के बाद एडमिशन नहीं लेते हो तभी आपका सिक्योरिटी मनी फॉरफिट होगा, केवल राउंड वन को छोड़ के। राउंड वन में ही केवल फ्री एग्जिट है, यानी अलॉटमेंट के बाद एडमिशन नहीं लोगे तो आपका सिक्योरिटी मनी फॉरफिट नहीं होगा, आपका रिफंड होगा। ठीक है, अब मैं आपको काउंसलिंग का फ्लो चार्ट बताता हूँ कि कैसे चलेगा। जैसे कि देखो, अभी राउंड वन स्टार्ट होगा, ठीक है, तो राउंड वन में आपको REGISTRATION, FEE payment, choice filling करेंगे, फिर रिजल्ट आएगा। रिजल्ट में कुछ लोगों का अलॉटमेंट आएगा, कुछ लोगों का नहीं आएगा। जिनका अलॉटमेंट आ गया वो अगर अपने अलॉटमेंट जो कॉलेज अलॉटेड हुआ है अगर खुश हैं तो उसमें जा कर के रिपोर्ट करें, सभी जो डॉक्यूमेंट अभी बताया आपको वो डॉक्यूमेंट के साथ एडमिशन लें, ठीक है। और अगर कोई अपग्रेड चाहता है, अपग्रेडेशन चाहता है, तो वहाँ पे विलिंगनेस शो करना पड़ेगा कि हाँ मैं नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहता हूँ। अगर आप विलिंगनेस शो नहीं करोगे, वहाँ पे नहीं बोलोगे कि नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करना है, तो आपका First Round से ही आप टर्मिनेट हो जाओगे, वही कॉलेज आपका रह जाएगा, ठीक है। जिन कैंडिडेट का अलॉटमेंट नहीं आता है उनको फ्रेश REGISTRATION करने की ज़रूरत नहीं है नेक्स्ट राउंड में, यानी राउंड टू में। आप केवल CHOICE FILLING के दिन जो डेट है उस टाइम पे आप CHOICE FILLING केवल करेंगे, ठीक। और अगर कोई कैंडिडेट First Round में एडमिशन ले लिया है, दो कंडीशन, कंडीशन होता है, एक वो कि जो अपग्रेडेशन के लिए डाल रहे हैं और दूसरे जो अपग्रेड नहीं डालते हैं, ठीक है। तो उनको बाद में पता चलता है कि उस कॉलेज को छोड़ना है, लीव करना है, तो नेक्स्ट राउंड यानी सेकेंड राउंड के रिजल्ट आने के दिन का जो डेट है उससे पहले आप रिज़ाइन करते हो तो आपका कुछ लॉस नहीं होगा, ठीक है। आप नेक्स्ट राउंड में सिंपली CHOICE FILLING करके आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। लेकिन नेक्स्ट राउंड यानी सेकेंड राउंड का रिजल्ट अनाउंसमेंट हो गया, उसके बाद आप रिज़ाइन करते हो तो आपको सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी, ठीक है। आपको दोबारा से REGISTRATION करना पड़ेगा मॉपअप राउंड में, ठीक है। REGISTRATION FEE और सिक्योरिटी मनी दोनों ही आपको देना पड़ेगा। Then आता है राउंड टू। राउंड टू में आप फिर से जो भी कैंडिडेट First Round में REGISTRATION नहीं किए हैं वो कैंडिडेट राउंड टू में REGISTRATION, FEE payment और CHOICE FILLING करेंगे, ठीक है। फिर इसमें भी दो पार्ट होगा कि जिसका अलॉटमेंट आता है और कुछ कैंडिडेट का नहीं आएगा, जिनका आएगा वो जाके अगर उनका सही कॉलेज लग रहा है जो कॉलेज अलॉट हुआ है तो वो एडमिशन लेंगे, और जिनका नहीं अलॉट हुआ है वो मॉपअप राउंड में फिर से CHOICE FILLING करके पार्टिसिपेट करेंगे, उनको REGISTRATION करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और राउंड टू में जैसा कि बताया था कि अगर अलॉटमेंट हो गया और एडमिशन नहीं लेते हो, पसंद का हो चाहे नहीं पसंद का हो, तो आपका सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी। अब मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताता हूँ राउंड वन से रिलेटेड और पूरे काउंसलिंग से रिलेटेड मान सकते हो। जैसे देखो राउंड वन में ऐसा ध्यान रखना कि जिसने भी अपग्रेडेशन के लिए अपना विलिंगनेस शो किया है, अगर अपग्रेड हो गया तो आपको राउंड टू का रूल सब कुछ अप्लाई होगा। यानी कि अपग्रेड होने के बाद आपको कॉलेज लगे कि नहीं वो ख़राब है, तो First Round का कॉलेज वो अपने आप कैंसिल हो जाएगा और राउंड टू में आपका एडमिशन लेना पड़ेगा। अगर नहीं लेते हो तो आपका सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी। और अगर अपग्रेड नहीं होता है तो आप मॉपअप राउंड में फिर से अपग्रेडेशन के लिए CHOICE FILLING कर सकते हैं। देखिए राउंड वन में भले ही फ्री एग्जिट है, अगर अलॉटमेंट आता है, अगर आप एडमिशन नहीं लेते हो कोई दिक्कत बात नहीं है, आप राउंड टू में CHOICE FILLING करके पार्टिसिपेट कर सकते हो सिंपली, कोई सिक्योरिटी मनी का लॉस नहीं है। लेकिन अगर आपने एक बार एडमिशन ले लिया राउंड वन में तो आपका दो कंडीशन बनता है। आप अपग्रेडेशन के लिए डालेंगे सेकेंड राउंड में आ, या तो अपग्रेडेशन हो सकता है या तो नहीं हो सकता है। अगर अपग्रेड हो गया तो आपको राउंड टू का रूल अप्लाई होगा, यानी कि आपको राउंड टू का जो भी अलॉटमेंट आता है, अपग्रेडेड सीट है, उस पर एडमिशन लेना ही पड़ेगा। नहीं लेते हैं तो आपका सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी। नेक्स्ट पार्ट आता है कि अगर अपग्रेड जिनका नहीं हुआ, जो राउंड वन में एडमिशन ले चुके हैं, राउंड टू में अपग्रेड नहीं हुआ और वो चाहते हैं अब उस कॉलेज में जो एडमिशन ले चुके हैं राउंड वन में उसको रिज़ाइन करना किसी भी रीजन से, अगर एडमिशन के बाद राउंड वन में एडमिशन के बाद अपग्रेड कराए, अपग्रेड नहीं हुआ और आपको उसको छोड़ना है उस कॉलेज को, तो तीन पॉइंट अप्लाई होता है। पहला, और जो कैंडिडेट रिज़ाइन करते हैं तीन दिन यानी कि फाइव अक्टूबर के बाद, यानी मॉपअप राउंड जो REGISTRATION स्टार्ट होना है नौ तारीख को, यानी नौ तारीख से तीन दिन पहले यानी पाँच तारीख तक आप रिज़ाइन करते हो तो आप एलिजिबल होगे नेक्स्ट जो भी ऑल इंडिया काउंसलिंग है उसके लिए भी और स्टेट काउंसलिंग के लिए भी। अगर आप तीन दिन पहले यानी पाँच अक्टूबर तक आप रिज़ाइन करते हो तो राउंड वन सीट को जो भी ऑल इंडिया आयुष काउंसलिंग के राउंड वन में एडमिशन ले लिया है वो रिज़ाइन करते हैं, किसी भी रीजन से रिज़ाइन कर रहे हैं तो अपग्रेड नहीं हुआ तो कॉलेज, ठीक है, अगर तब रिज़ाइन करते हो तो आप आपका सिक्योरिटी मनी फॉरफिट होगा, REGISTRATION FEE फॉरफिट हो जाएगा और न्यूली आपको फ्रेश REGISTRATION करना होगा मॉपअप में और स्टे वैकेंसी राउंड में। लेकिन 6 अक्टूबर से लेकर के और 16 अक्टूबर के बीच में अगर कोई कैंडिडेट रिज़ाइन करता है तो फिर वो स्टेट काउंसलिंग एलिजिबल होगा, लेकिन मॉपअप राउंड और स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए एलिजिबल नहीं होगा। जो ऑल इंडिया आयुष काउंसलिंग यानी double A triple C counselling जो रिमेनिंग राउंड है यानी कि मॉपअप राउंड और स्टे वैकेंसी राउंड, उसके लिए इनएलिजिबल हो जाएगा, उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा। जो भी कैंडिडेट 6 अक्टूबर से लेकर के और 16 अक्टूबर के बीच में रिज़ाइन करेंगे तो ठीक है। और अगर जो कैंडिडेट राउंड वन में एडमिशन ले लिए हैं और उन्होंने 17 अक्टूबर के 17 अक्टूबर को या 17 अक्टूबर के बाद यानी मॉपअप राउंड के रिजल्ट डिस्प्ले होने के बाद अगर आप अगर रिज़ाइन करते हो तो फिर आप all India counselling as well as state counselling सबसे बाहर हो जाओगे, ठीक है। एक साल के लिए डिबेयर कर कर दिए जाओगे ऑल इंडिया काउंसलिंग से भी और स्टेट काउंसलिंग से भी। इस पॉइंट को ध्यान रखना, जो भी कैंडिडेट राउंड वन में एडमिशन ले रहा है इस बात का ध्यान रखना, जिसका भी अलॉटमेंट नहीं आता है वो ज़्यादा सेफ है। अगर किसी ने एडमिशन ले लिया वो ज़्यादा अनसेफ हो रहा है। अगर फेवरेट कॉलेज अलॉट हो गया वेल एंड गुड, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर ख़राब कॉलेज अलॉट हो गया ना, जो आप नहीं चाहते हो, इसलिए CHOICE FILLING अच्छे से करना, हेल्प ले लेना किसी भी काउंसलर का, ठीक है। अगर नहीं तो मैं आपको CHOICE FILLING बताऊंगा, उसी ऑर्डर में फिल करना ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं होए। क्योंकि अगर एक बार एडमिशन हो गया ना, मैं जिस दिन रिजल्ट आएगा राउंड वन का, हो सकता है मैं लाइव आऊँगा, ताकि जो भी कैंडिडेट को अलॉटमेंट आया है वो एक बार पर्सनली वहाँ पे मैसेज टाइप करके बात कर लेना कि क्या वो सही है कॉलेज की नहीं है, ठीक है। क्योंकि एक बार एडमिशन हो जाता है। और ये जो आपको मैंने तीन पॉइंट बताया रिजिग्नेशन का, अगर आपने राउंड टू के रिजल्ट के बाद आप रिज़ाइन करने के सोचते हो तो वो भी मॉपअप राउंड के स्टार्ट होने से तीन दिन पहले यानी कि पाँच अक्टूबर तक, तो आपका सिक्योरिटी मनी फॉरफिट तो होगा, लेकिन ये एलिजिबिलिटी रहेगी कि all in double A triple C का जो भी राउंड बचा हुआ है उसमें आप न्यूली REGISTRATION करके सिक्योरिटी मनी दे करके आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। लेकिन अगर 6 अक्टूबर से लेकर के और आप 16 अक्टूबर के बीच में रिज़ाइन कर रहे हो तो आप ऑल इंडिया काउंसलिंग में पार्टिसिपेट ही नहीं कर पाओगे, जो भी रिमेनिंग राउंड बच गया है। और अगर आपने मॉपअप राउंड के रिजल्ट के बाद रिज़ाइन कर रहे हो तो पूरा आप काउंसलिंग आयुष काउंसलिंग से ही बाहर हो जाओगे, चाहे वो स्टेट काउंसलिंग हो चाहे ऑल इंडिया आयुष काउंसलिंग हो। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है राउंड वन के लिए। राउंड वन में जो भी कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर रहे हैं, रिजल्ट के बाद सोच समझ के एडमिशन लेना, वरना नहीं लेना, क्योंकि नहीं लेने से कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई लॉस नहीं है, ठीक है। आगे जो भी नेक्स्ट राउंड होगा, चाहे round two, mop up round, stray vacancy round, उनका एलिजिबिलिटी और न्यू जो भी रूल्स आए हैं उनको मैं उसी राउंड में बताऊंगा, ताकि क्योंकि ऐसे अभी First Round है तो First Round के ही रूल्स को समझो, बहुत सारे रूल्स हैं तो उसमें कंफ्यूजन होगी। इस वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you so much for watching till the end. Thank you.